नमस्कार, मैं हूं अशोक वर्मा, आप देख रहे हैं TV20 news. देश और प्रदेश की खबरें देखने के लिए बने रहिए हमारे साथ। अब शुरुआत करते हैं खबरों का।
तो ये खबर azamgarh से है, जहां azamgarh में हिमालयी विश्वविद्यालय देहरादून तथा अभिनंदन सामाजिक एवं सांस्कृतिक संस्थान सूत्रधार azamgarh के सहयोग से रविवार को शारदा टाकीज के सभागार में मुंशी प्रेमचंद की कहानी पंच परमेश्वर का सफल मंचन हिमालयी विश्वविद्यालय देहरादून के विशेषज्ञ हरिकेश मौर्य के निर्देशन में किया गया। मुंशी प्रेमचंद एक सामाजिक रचनाकार थे। पंच परमेश्वर उनके द्वारा लिखी गई एक पहली कहानी थी। इस कहानी में दो मित्रों यानी कि जुम्मन शेख और अलगू चौधरी को मित्रता और शत्रुता की पृष्ठभूमि को आधार बनाकर पौराणिक सामाजिक न्याय व्यवस्था, पंचायती में पंच के पद की मर्यादा, गरिमा और प्रतिष्ठा का जीवंत और नैसर्गिक सिद्ध करने का प्रयास किया है। एक ऐसी घटना होती है कि दोनों के बीच दरार पैदा होने लगती है। जुम्मन अपनी बूढ़ी खाला की सेवा के बदले उसकी मिल्कियत अपने नाम करा लेता है, परंतु सेवा ठीक से नहीं करता। बूढ़ी खाला जान अपने तिरस्कार और अपमान से आहत पंचायत बुलाती है। अलगू पंच बनाए गए हैं। बूढ़ी खाला ने अलगू से कहा, बेटा क्या बिगाड़ के डर से ईमान की बात ना कहोगे। अलगू धर्म संकट में फंस जाता है। अब अलगू चौधरी पंच थे, उन्होंने हिब्बा नामा रद्द करने का फैसला किया। फैसले सुनकर जुम्मन शेख सन्नाटे में आ जाता है। जुम्मन और अलगू की मृत्यु में अविश्वास, असंतोष, द्वेष और शत्रुता का जहर मिल गया। शीघ्र ही एक दूसरे की घटना में जुम्मन शेख को एक मौका मिलता है। अलगू चौधरी और समझू साहू के बीच पंच बनने का गांव में पंचायती बैठक है। इस बार दृश्य बदल जाता है। अलगू वादी है और जुम्मन पंच। जुम्मन शेख के मन में जिम्मेदारी का भाव पैदा होता है। वह बदला लेने की भावना मिटा देता है। जुम्मन सोचता है कि मैं इस वक्त न्याय और धर्म के सर्वोच्च आसन पर बैठा हूँ। मेरे मुंह में से इस समय जो कुछ भी निकलेगा वह देववाणी के सदृश है। मुझे सत्य से जो भी टलना उचित है। अंत में जुम्मन ने फैसला अलगू के पक्ष में सुनाया। सभी प्रसन्न हुए। पंच परमेश्वर की जय जय कहते न्याय इस मनुष्य का काम नहीं, परम पंच परमेश्वर वास करते हैं, यह उनकी महिमा है। पंच के सामने खोटे को कौन खरा कह सकता है। यह कहानी मंचन रंगमंच के सशक्त हस्ताक्षर एवं राष्ट्रीय नाट्य विद्यालय के भूतपूर्व निदेशक देवेंद्र राज अंकुर द्वारा प्रतिपादित कहानी के रोचपन की 50वीं वर्षगांठ के अवसर पर कहानी के फॉर्म में किया गया। इसमें सत्यम, गोपाल, राहुल, सुमन, गोपाल, हर्ष, ब्रजेश, आशुतोष और अमित ने शानदार अभिनय किया। इस अवसर पर सूत्रधार संस्था के अध्यक्ष CK त्यागी, वरिष्ठ रंगकर्मी ममता पंडित, टीम गांधीगिरी, विवेक पांडे, भारतीय जन युवा मोर्चा नीरज सिंह सहित शहर के गणमान्य लोग उपस्थित रहे।